सुप्रभात प्यारे बच्चों, आशा है आप सभी सकुशल होंगे। आज हम हिंदी में पाठ एक हंस रही उषा को पढ़ेंगे। यह एक कविता है जिसके कवि भारत भूषण अग्रवाल है। इस कविता में कवि भारत भूषण अग्रवाल ने प्रभात के सुंदर दृश्य का वर्णन किया है। सूर्योदय होने पर क्षितिज में लालिमा छा जाती है, पक्षियों की चहचहाट सुनाई देती है। कवि कहता है, सुबह होने पर सभी बच्चों को जाग जाना चाहिए और प्रकृति के सुंदर दृश्य का आनंद लेना चाहिए। इस कविता के माध्यम से हमें प्रकृति के सौंदर्य को जीवन में ग्रहण करने के लिए प्रेरित किया गया है। सुबह हमें समय पर उठना चाहिए। तो चलिए अब हम अपनी कविता को पढ़ते हैं। स्टूडेंट्स, हमारी हिंदी की बुक का नाम है नूतन सरल हिंदी माला, जिसमें हम आज पाठ एक को पढ़ेंगे। हंस रही उषा, यह एक कविता है जिसके कवि का नाम है Bharat Bhushan Agarwal. Students, firstly you write date and day. 16 अप्रैल 2021, दिन शुक्रवार। चलिए अब हम अपने पाठ को पढ़ते हैं। पठन से पूर्व यह संपूर्ण संसार नवीनता लिए हुए है। क्या कहा है, ये जो संसार है, ये दुनिया है, ये एक नई ही नवीनता को लिए हुए है। हर दिन एक नया दिन होता है। आप सभी को लग पता है ना कि हर दिन जैसे ही नया दिन निकलता है वो क्या होता है, एक नया दिन होता है। और हर सूर्योदय एक नया सूर्योदय होता है। ऐसे जो हर रोज एक सूर्योदय होता है सुबह, तो वो क्या होता है, एक नया ही सूर्योदय होता है। प्रकृति नित्य नवीनता की चादर ओढ़े हमें चमत्कृत करती है। क्या कहा है कि जो प्रकृति है वो हमें क्या करती है, चमत्कृत करती है, एक अलग-अलग तरह के चमत्कार दिखाकर, जैसे कभी बारिश हो गई, बादल आ गई, आंधी तूफान, इस तरह से जो प्रकृति वो हमें क्या करती है, चमत्कार दिखाती है। प्रकृति के इस चमत्कार और भाव भंगिमाओं को देखने के लिए कवि के समान पारखी दृष्टि की आवश्यकता है। क्या कहा है कि अगर हमें प्रकृति के इन चमत्कारों को समझना है तो हमें कवि की तरह क्या होना है, एक पारखी दृष्टि मीन्स एक महान दृष्टि कोण से उसे देखना और समझना होगा, किसे, प्रकृति को। नेक्स्ट हमारा पाठ परिचय मीन्स हम अपने पाठ में क्या पढ़ेंगे।
इस कविता में कवि भारत भूषण अग्रवाल ने प्रभात के दृश्य का बहुत सुंदर वर्णन किया है। जो हमारी कविता है हंस रही उषा, इसमें कवि भारत भूषण अग्रवाल ने प्रभात के दृश्य का बहुत ही सुंदर वर्णन किया। जो सुबह का समय होता है, जब सूर्योदय होता है, उस समय का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है कवि ने। इस समय पूरब के क्षितिज पर लाली छा जाती है। जब सुबह प्रभात का समय होता है, उस समय क्या हो जाता है, पूरब दिशा के क्षितिज पर लाली छा जाती है, जिससे अंधकार का लोप होने लगता है। कवि को लगता है कि उषा हंस रही है। वह संसार को जगने के लिए कह रहा है और इस छवि का आनंद लेने के लिए प्रेरित कर रहा है। अब कवि संसार को कहता है कि जाग जाओ, सूर्य उदय हो गया है और प्रकृति के आनंद को लेने के लिए प्रेरित कर रहा है। चर्चा करें, जैसे कि हम क्लास में पहले भी कर चुके हैं। बच्चों से पूछे कि प्रभात आने पर वे कैसा महसूस करते हैं। आप सभी कैसा महसूस करते हो? सभी को अच्छापन महसूस होता है ना? पशु पक्षी क्या करते हैं और नदी झरनों के समीप कैसा दृश्य उपस्थित होता है? नदी झरनों के पास कैसा दृश्य उपस्थित होता है? यस, बताइए। बहुत ही सुहावना, पक्षियों के चहचहाट हमें सुनाई देती है। नदी झरनों पे पानी की लहरें हमें सुनाई देती हैं। इस समय जहाँ कमल के फूल खिलते हैं, वहाँ का वातावरण कैसा हो जाता है, वह भी बहुत ही सुहावना हो जाता है। हमें इन समय, इस समय को जग जाना चाहिए। हाँ, हमें सुबह उठ जाना चाहिए। इन सारी बातों के बारे में चर्चा करें। अब हम पढ़ेंगे अपनी कविता को। बह चले रश्मि के प्राण, विहग के गान, मधुर निर्झर के स्वर, झरझर झरझर, प्राची का अरुणाभ तेज, मानो अंबर की सरसी में फूला कोई रक्तिम गुलाब, रक्तिम सरसिज। सबसे पहले हम देख लेते हैं इसके शब्दार्थ को, जो पिंक कलर में लिखे हुए हैं। देखिए, रश्मि, रश्मि मीन्स होता है किरण, विहग पक्षी, निर्झर झरना, प्राची पूर्व दिशा, अरुणाभ मीन्स लाल, स्तिज क्या होता है धरती और आकाश का मिलन बिंदु, अंबर आकाश, सरसी तालाब, रक्तिम लालिमा युक्त, जिसके अंदर लालपन हो, लालिमा युक्त, सरसिज कमल।
सबसे पहले हम इसमें बनाएंगे संकेत, बह चले डैश रक्तिम सरसिज, बह चले रक्तिम सरसिज। इसके बाद हम लिखेंगे प्रसंग। जैसा कि आप सभी को पता है, प्रस्तुत पंक्तियां हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक नूतन सरल हिंदी माला में संकलित हंस रही उषा नामक कविता से ली गई है। इसके कवि भारत भूषण अग्रवाल जी हैं। इसमें कवि ने सूर्योदय का बड़ा ही सुंदर वर्णन किया है। अब आगे देखिए, बह चले रश्मि के प्राण विहग के गान, मधुर निर्झर के स्वर झरझर झरझर झर। इस पद्यांश में कवि क्या कहता है, प्रातःकालीन सुंदरता का वर्णन करते हुए कहते हैं कि सूर्य की किरणें चारों तरफ फैल गई है। इस पद्यांश में कवि प्रातःकालीन सुंदरता का वर्णन करते हुए कहते हैं कि सूर्य की किरणें चारों तरफ फैल गई हैं। पक्षियों ने भी गीत गाना शुरू कर दिया है। आप सभी देखते हैं ना, सुबह पक्षी चहचहाना शुरू कर देते हैं, मीन्स अपना गीत गाना शुरू कर देते हैं। झरनों की सुंदरता का वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि झरनों से मीठी झरझर की आवाज आनी शुरू हो गई है। पूर्व दिशा में धरती और आकाश के केंद्र बिंदु तक लालिमा फैल गई है। कवि कहते हैं कि ऐसा लगता है मानो आकाश रूपी तालाब में कोई लाल रंग का गुलाब और लाल रंग का कमल खिल गया हो। अब इसमें हम बनाएंगे भावार्थ। भाव यह है कि जब सूर्योदय मीन्स सूर्य उदय होता है, उसकी चमक, उसकी किरणें चारों तरफ फैल जाती हैं। इसके बाद हम लिखेंगे विशेष भाषा सरल व सहज है, भाषा भावों के अनुकूल है, भाषा चित्रात्मक प्रतीत होती है चित्रों के अकॉर्डिंग। एंड लास्ट पॉइंट हमारा बनेगा तत्सम तद्भव शब्दों का प्रयोग किया गया है। अब देखिए सेकंड हमारा, धीरे धीरे लो फैल चली आलोक रेख। आलोक रेख एक शब्द है जिसका अर्थ होता है प्रकाश की रेखा। धुल गया तिमिर, तिमिर मीन्स होता है अंधेरा। बह गई निशा, निशा मीन्स रात। चहुं ओर मीन्स चारों ओर। देख। धुल रही विभा, विभा मीन्स चमक। विमलाभ कांति, विमलाभ होता है निर्मल।
सस्मित, जो मुस्कुरा रहा हो। सस्मित क्या होता है? जो मुस्कुरा रहा हो। विस्मित, चकित मीन्स हैरान। खुल गए दवार, हंस रही उषा। इसमें भी हम ऐसे ही क्या बनाएँगे? संकेत बनाएँगे। सबसे पहले देखिए, धीरे धीरे हंस रही उषा। इसके बाद हम लिखेंगे सरलार्थ। देखिए, कवि प्रातःकालीन सूर्योदय का वर्णन करते हुए कहते हैं कि धीरे धीरे सूर्य के प्रकाश की रेखा चारों तरफ फैल गई है। सूर्योदय के कारण अंधकार खत्म हो गया और रात भी चली गई है। कवि कहते हैं, जब हम चारों तरफ देखते हैं तो चमक फैली हुई दिखाई देती। जैसे आप सभी देखते हैं ना, जब सूर्योदय होता है तो चारों तरफ क्या दिखाई देती है हमें? चमक फैली हुई, सूर्य की रोशनी के कारण चमक दिखाई देती है और वह चमक बड़ी ही निर्मल है। कवि यह देखकर बहुत खुश है और हैरान भी है। अब क्या कह रहा कवि? ये सब दृश्य देखकर वो क्या है? खुश भी है और हैरान भी है, मीन्स चकित भी है कि ये सब कैसे हो रहा है। घरों के दरवाजे खुल गए हैं और उषा हंस रही है। जैसे सूर्योदय होता है सभी अपने घरों के दरवाजों को खोल देते हैं। इसमें भावार्थ बनेगा हमारा, सूर्योदय होने पर घरों के दरवाजे खुल गए हैं और उषा हंस रही है। ऐसे ही आप इसमें जो हमने क्या बनाया था, विशेष बनाया था, वो विशेष लिखेंगे हम। भाषा सरल व सहज है, भाषा भावों के अनुकूल है, भाषा चित्रात्मक प्रतीत होती है, तत्सम तद्भव शब्दों का प्रयोग किया गया है।
आशा है आप सभी को कविता समझ आई होगी। आप सभी बच्चों ने इस कविता को पढ़ना है, समझना है और सरलार्थ को अपनी फेयर नोटबुक में सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखना है। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।